Morning everyone, this is your maths period. Exercise 1.4 हमने स्टार्ट की हुई थी। आज हम करेंगे question number four. Find the HCF of the following. हमें एच सी एफ निकालना है। H C F first of all आपको एच सी एफ की फुल फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। क्या होती है एच सी एफ की full form? Highest common factor. ठीक है, हम twenty four and thirty six का H C F find out करेंगे। H C F find out करने के काफ़ी मेथड हैं। आप इस तरह से भी कर सकते हो, factors of twenty four, factors of thirty six, और उसमें से कॉमन फैक्टर ले लो। जो कॉमन फैक्टर हाईएस्ट होगा वो एच सी एफ निकल आएगा। ठीक है, कैसे कर सकते हैं आप? दो मेथड आपके पास करने के। सबसे पहले आप क्या लिख सकते हैं, common factor of twenty four, twenty four के कॉमन फैक्टर आपको फाइंड आउट करनी है। ठीक है, इस तरह से भी आप एच सी एफ कर सकते हैं, factor of twenty eight, factor of thirty six. Factor of twenty eight find out करो, फैक्टर ऑफ थर्टी सिक्स, फिर उन दोनों के कॉमन फैक्टर फाइंड आउट कर लो। यहाँ तक आपको सबको आता है। कॉमन फैक्टर फाइंड आउट करते ही इसमें से एच सी एफ निकालने के लिए जो सबसे बड़ा फैक्टर होगा वो हो जाएगा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। जो सबसे बड़ा फैक्टर होगा वो हो जाएगा highest common factor. Twenty four and thirty six का हमें क्या निकालना है, H C F, highest common factor. First method तो मैंने आपको बता दिया है, वो ट्वेंटी एट और थर्टी सिक्स का बताया है मैंने। और सेकंड मेथड हम क्या कर सकते हैं, फैक्टराइजेशन। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर। देखो कैसे करते हैं ये। टू, टू के टेबल पे वन कहाँ, टू के टेबल पे टू कहाँ आता है, वन ज़ा पे। टू के टेबल पे टू कहाँ डिवाइड होता है, टू के टेबल पे फोर कहाँ डिवाइड होता है, टू पर। तो टू ज़ा फोर। टू के टेबल में सिक्स कहाँ कहाँ आता है, कौन से नंबर पर, सिक्स। टू के टेबल में ट्वेल्व कौन से नंबर पर आता है, सिक्स। टू के टेबल में सिक्स कौन से नंबर पर आता है, टू थ्री ज़ा सिक्स। अभी थ्री वन ज़ा थ्री। सबसे पहले सबसे छोटा टेबल, टू वन ज़ा टू। अगर आप इसको डिवाइड करेंगे, देखो टू वन ज़ा टू, थ्री में से टू माइनस करेंगे वन बचेगा ना, तो वो वन जो बचा वो इसके साथ ऐड कर देंगे इसके आगे, तो क्या बन गई ये सिक्सटीन। तो टू के टेबल में सिक्सटीन कहाँ आता है, टू एट ज़ा सिक्सटीन। टू के टेबल में नाइनटीन कहाँ आता है, टू नाइन ज़ा एटीन। अब टू के टेबल में नाइन तो आता नहीं, थ्री थ्री ज़ा नाइन।
थ्री वन ज़ा थ्री। अब हम करेंगे ट्वेंटी फोर और थर्टी सिक्स के पहले फैक्टर नोट डाउन। ट्वेंटी, ये सारे फैक्टर इस साइड वाले आपको फाइंड आउट नोट डाउन करने हैं। Two multiply two multiply two multiply three, ठीक है। अगर आप इनको मल्टीप्लाई करोगे तो देखो ट्वेंटी फोर ही आएगा। टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। अभी देखिए इधर वाले फैक्टर सारे नोट डाउन करें। Two multiply two multiply three multiply three, जो दोनों में कॉमन है जितनी बार उस पर सर्कल कर लो, ये दोनों में कॉमन है, एक पेयर बन गया। पेयर बनाना मतलब जोड़ा, दोनों में ये दोनों कॉमन है। अब क्या कॉमन है दोनों में? थ्री। हर एक का पेयर बनना चाहिए। अब हम लिखेंगे एच सी एफ। इन दोनों में से एक ले लो टू, इस पेयर में से एक टू आएगा, इस पेयर में से एक थ्री आएगा। कैसे मल्टीप्लाई करेंगे? टू टू ज़ा फोर, अब फोर के टेबल को थ्री तक मल्टीप्लाई करो, टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, आंसर is twelve. ठीक है, नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट देखिए मैं आपको थ्री डिजिट वाला कर कर दिखा देती हूँ। Fifteen, thirty five and forty five. Fifteen, thirty five and forty five. Two के टेबल में फिफ्टीन नहीं आता, थ्री के टेबल पर देखते हैं। थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री के टेबल में फिफ्टीन कौन से नंबर पर आता है? थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब फाइव वन ज़ा फाइव, थर्टी फाइव कहाँ आता है? टू के टेबल में नहीं आता, थ्री के टेबल पे नहीं आता, फोर के टेबल पे नहीं आता, फाइव के टेबल पर आता है। फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, सेवन वन जा सेवन, फोर्टी फाइव कहाँ आता है? टू के टेबल में तो डिवाइड होता नहीं, थ्री के टेबल में थ्री वन ज़ा थ्री, फोर में से थ्री माइनस करोगे वन, तो वन जो बचेगा वो इसके साथ ऐड हो जाएगा। थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, ये फिफ्टीन बन गया। थ्री के टेबल में फिफ्टीन कहाँ आता है? फाइव ज़ा पे। अब थ्री के टेबल में फिफ्टीन कहाँ आता है? थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फाइव वन ज़ा फाइव। फिफ्टीन का देखो क्या आएगा, three multiply five, thirty five का फाइव मल्टीप्लाई सेवन, फोर्टी फाइव का three multiply three multiply five, ठीक है। अब कॉमन देखो, इसमें थ्री है, इसमें कहीं थ्री नहीं है, इसमें थ्री है, तो इस पर सर्कल नहीं लग सकता। अब तीनों में कॉमन होना चाहिए। इसमें फाइव है, इसमें सेवन है, इसमें थ्री है। देखो इसमें फाइव है, इसमें भी फाइव है, इसमें भी फाइव है, इसमें फाइव है, इसमें फाइव है और इसमें भी फाइव है। तीनों में फाइव है ना, चाहे वो थोड़ा आगे पीछे लिखा हो लेकिन है तो तीनों में फाइव, ठीक है। तो हमारा एच सी एफ क्या हो जाएगा, ये पे पूरा हमारा बन गया, कॉमन आ गए तीनों में। अब इन तीनों की जगह एक फाइव हम ले लेंगे तो आंसर क्या हो जाएगा, फाइव। हमें तीन, अगर हमारे पास टू नंबर्स है तो हमने टू में कॉमन लिया, हम हमारे पास थ्री नंबर है तो हमने तीनों में कॉमन लिया। यहाँ पे इन दोनों में से एक लिया, इस पेयर में से एक लिया, इसमें से एक लिया। यहाँ पे इन तीनों का बना था कॉमन, ये, ये और ये, इन तीनों में से एक ले लिया, ठीक है। इस तरह से आपको ये एच सी एफ के सम करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Write five equivalent fraction of six by seven. हमें फाइव इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बताने हैं सिक्स बाई सेवन के। कैसे बताएंगे? सिक्स बाई सेवन को मल्टीप्लाई कर देंगे इक्वल नंबर से। कैसे? Two by two, six by seven को फिर कर देंगे थ्री बाई थ्री। देखो न्यूमिरेटर होता है, ये डिनोमिनेटर। न्यूमिरेटर में भी वही नंबर हो, डिनोमिनेटर में भी वही नंबर हो, न्यूमिरेटर में भी वही नंबर हो, डिनोमिनेटर में भी वही नंबर हो। ये आपने फोर्थ क्लास में भी करें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। हमें यहाँ फा-, फाइव फाइंड आउट करने हैं। कितने फाइंड आउट करने हैं? फाइव। तो क्या हमारे पास ये देखो सिक्स को अगर वन से करती मैं, सिक्स और सेवन को, तो सिक्स बाय सेवन ही आता, तो खुद से पहले सिक्स बाय सेवन है, तो वन के अलावा देखो two by two, three by three, six by seven को four by four, six by seven को फाइव बाय फाइव, हमें फाइव बताने हैं ना, सिक्स बाय सेवन को सिक्स बाय सिक्स। देखो सबके ये फ्रैक्शन सेम है। सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू। ये इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। Twelve by fourteen, eighteen by twenty one, फिर twenty four by twenty eight, फिर थर्टी बाई थर्टी फाइव, फिर thirty six by forty two.
ये है इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। देखो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स बाई सेवन था ना, देखो सिक्स का टेबल चल रहा है। सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स। सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू। इस तरह से आपके इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकलते हैं। आपको जितने इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालने उतने नंबर से मल्टीप्लाई कर दो। फाइव निकालने तो फाइव नंबर तक मैंने मल्टीप्लाई कर दी। Now question number six is how many days are there in thirty two weeks. How many days are there in thirty two weeks. सबसे पहले आप बताओ वन वीक किसके इक्वल होता है? सेवन डेज। तो थर्टी टू वीक किसके इक्वल होगा? थर्टी टू मल्टीप्लाई सेवन। आपको पता ना जब हमें वन की वैल्यू गिवन हो और हमें मोर देन वन की फाइंड आउट करनी हो तो हम क्या करते हैं? मल्टीप्लाई। सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर यहाँ वन कैरी, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और one, two hundred twenty four days. ये थे question four to six. Carefully video watch करना, कोई भी डाउट हो तो क्लियर कर लेना। और आप सभी को मार्जिन्स लाइन ज़रूर लगानी है अपनी फेयर नोटबुक में। Thank you, have a nice day.